दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही बेहतरीन प्लान के, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे, इसी मॉडल को आज हम डिस्कस करेंगे। हमारे एक paid user हैं, उन्होंने इस मॉडल की डिमांड की थी और जिसका साइज़ है पैंतालीस बाई पचास चालीस। दोस्तों, पैंतालीस बाई चालीस फीट में ये मकान पूरा डिज़ाइन किया है, जहाँ पर आपको दो साइड में यहाँ पर ओपन मिलता है और दो साइड क्लोज मिलता है। तो इसी मॉडल को आज हम डिस्कस करेंगे। फ्रंट व्यू की बात करें तो फ्रंट आपका ये है और साइड में आपका ये यहाँ पर ओपन रखा हुआ है। तो दो साइड से सेम मॉडल है, ग्राउंड फ्लोर और फर्स्ट फ्लोर मैंने डिज़ाइन किया है। इसी को बारी बारी मैं डिस्कस करूंगा। इसका टू डी मैप भी है मेरे पास और थ्री डी मैप ऑलरेडी मैं आपको डिस्कस कर रहा हूँ। तो इसका ग्राउंड और फर्स्ट फ्लोर बताने वाला हूँ, कैसा इसका एलिवेशन है, क्या इसमें आपको मिलेगा अंदर, पूरा डिटेल के साथ। तो बने रहे स्टूडियो में लगातार। मैं हूं झागड़े और आप देख रहे हैं दोस्तों अपना चैनल small house plan. अगर आपने अभी तक small house plan को सब्सक्राइब नहीं किया है जरूर कर लें, साथ साथ बेल आइकन जरूर दबा दें, जिससे मेरे आने वाले सभी वीडियो आप देख सकें। अब मैं आपको डिस्कस करूंगा बारी बारी से इसका पूरा फ्लोर। तो सबसे पहले मैं इसे जूम करके आपको दिखाना चाहूँगा, जिससे आपको इसका रियलिस्टिक व्यू देखने को मिल जाए। तो ये इसका रेलिंग का दोस्तों रियलिस्टिक व्यू आपको दिखा रहा हूँ। रेलिंग आप समझ लें, ये देखिएगा कॉर्नर पर यहाँ पर मैं बहुत सिंपल सा रेलिंग डिजाइन किया, बहुत ही सिंपल सा, जिसमें आपका ज़्यादा खर्च भी नहीं आता है, लो बजट का रेलिंग ये सब रहता है। तो ये इसका टेक्सचर वगैरह देखिए, ईंटों का टेक्सचर दिया है, विंडो वगैरह, तो आप इस साइड से भी देख सकते हैं। मॉडल दोनों तरफ फ्रंट का अगर बात करें साइड कवर है सेम ही है, दोनों का ही आपको यहाँ पर सेम मिलता है। ऊपर आपका गुमटी टाइप का मिल जाता है, जो कि आपके मॉडल को थोड़ा और खूबसूरत बना देता है। तो इन्हीं मॉडल को आज हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको इसको साइड से दिखाना चाहूँगा, कॉर्नर से आप देख लें, दोनों साइड जहाँ से ओपन है, ये देखिएगा आपको ये पूरा मॉडल आप देख पा रहे होंगे। तो ये तो इसका यहाँ पर लगभग पाँच फीट जगह भी मैंने छोड़ी है साइड में, ये ओवरऑल ये देखिएगा। तो अब हम बात करते हैं इसके ग्राउंड फ्लोर की। तो ये दोस्तों इसका ग्राउंड फ्लोर है, ये देखिएगा मैं जूम करके दिखाता हूँ, मैक्सिमम जूम। तो ये इसका मेन डोर है, ये एक बेडरूम है जिसमें आपको विंडो मैंने पेड़ वगैरह लगा दिया, सीढ़ियाँ हैं, और आप यहाँ कार पार्किंग भी कर सकते हैं मेन डोर से। ये भी आपका विंडो है, इस साइड तो क्लोज ही है। और ये आपके दो पोल हैं दोस्तों, जो आपको एक बेहतरीन सा लुक देते हैं, जो कि लगभग पाँच फीट की दूरी पर बने हुए हैं। और इस साइड से भी बिल्कुल सेम टू सेम मॉडल है, वही रूम और वैसा ही गेट, वैसे वैसे ही पोल। तो मेन डोर फिलहाल यहाँ से आप जैसे यहाँ से एंट्री करते हैं तो आप अगर कार पार्किंग करना चाहते हो तो यहाँ कार पार्किंग भी कर सकते हैं, क्योंकि जगह आपके पास बहुत ही पर्याप्त है। अब हम चार इसके मॉडल को डिस्कस करें टू डी पूरा। तो मैं आपको बता दूं, कॉर्नर पर चार बेडरूम है, चारों कॉर्नर पर चारों बेडरूम है। फ्रंट के दो मास्टर बेडरूम है जो कि बड़े हैं, और जो इस साइड वाले बेडरूम थोड़े छोटे, उसके जस्ट बगल में आपका स्टेयर से गया है और वापस आया है। उसके नीचे अपने वाटर के लिए जैसे मोटर है, नल वगैरह आप लगवा सकते हैं, हैंड पाइप, जिससे पानी की व्यवस्था पूरे घर में आपकी रहे। उसके जस्ट बगल में आपको किचन दिया है मैंने, ये बड़ा सा किचन, और उसके जस्ट बगल में आप स्टडी रूम मान लें, अपना गेस्ट रूम मान लें, जो भी माने। और यहाँ पर लेटरिन और बाथरूम दो दिए हैं, कंबाइंड है, जो कि देखी गई फ्रंट में, ये आप देख पा रहे होंगे दोनों रूमों के बीच में। सबसे लास्ट में दो लेटरिन बाथरूम कंबाइंड है, और यहाँ पर और चार बेडरूम है, स्टेयर्स वगैरह, कार पार्क। अगर आप इस साइड से बात करें तो यही बिल्कुल सेम मॉडल इधर है, थोड़ी सी पाँच फीट चौड़ाई ही कम है, और बात बाकी सेम टू सेम मॉडल है, वही मेन डोर, वही पूरा आपका विंडो। तो ये तो ग्राउंड फ्लोर की बात हो गई। ग्राउंड फ्लोर आप देख पा रहे होंगे पूरा और टेक्सचर मैंने यहाँ पर जो दिया है वो ईंटों का टेक्सचर है जो कि एक बेहतरीन लुक देता है। सभी में चारों तरफ से विंडो दिया है, वेंटिलेशन की कोई भी प्रॉब्लम नहीं है यहाँ पर। और आप बीच में एक बड़ा सा जाल भी रखवा सकते हैं क्योंकि जगह पर्याप्त है, वेंटिलेशन प्रॉपर तरीके से होगा। अब हम बात करें इसके फर्स्ट फ्लोर की, तो ये इसका दोस्तों फर्स्ट फ्लोर है जो कि बिल्कुल सेम है, सिर्फ रेलिंग का डिफरेंस हो गया। बात बाकी मॉडल की बात करें, वही एक किचन हटाकर जो हमारे यूजर हैं उनको एक पूजा घर चाहिए था, तो मैंने यहाँ से किचन हटा दिया। बाद बाकी पूरा सेम है, वही चारों बेडरूम, लेटरिन, बाथरूम वगैरह। और ये देखिए पूरा लुक, और जैसा कि मैंने बताया बालकनी ये लगभग वही चार साढ़े तीन से चार फीट और पाँच फीट में पूरा ओवरऑल बना हुआ है आपका, और सब कुछ चेंज आपका सेम ही है, पूरा मॉडल सेम है, आप देख पा रहे होंगे। ये देखिए पूरा मॉडल। अब हम बात करें लास्ट फ्लोर की, तो लास्ट फ्लोर ये है दोस्तों, मैंने जीने को यहाँ पर ढक दिया, जो कॉर्नर पर जीना आपका आया ऊपर से उसको गुमटी बना दिया और चारों तरफ ये गुमटी रख दी है। ये आपका थोड़ा डिजाइनिंग का पार्ट जो आपका घर को लुक एक बेहतरीन दे देता है। तो यही पूरा मॉडल मैंने बताया आपको पैंतालीस बाई चालीस में, जैसा भी लगा हो हमें कमेंट करके जरूर बताएं। साथ साथ वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। अगर आप हमें पेड सर्विस का यूज़ करना चाहते हैं तो नंबर हमारा डिस्क्रिप्शन में है, व्हाट्सअप नंबर है, comment करें या हमें कांटेक्ट करें, लेकिन वो एक paid user ही कांटेक्ट करें। वहाँ पर दोस्तों मैं चार्ज लेता हूँ फिफ्टी परसेंट एडवांस और इसके बाद प्लान देने के बाद। तो हमारे paid user का भी आप इस्तेमाल कर लें और साथ साथ इस वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। स्मॉल हाउस से अभी तक जुड़े नहीं तो जरूर जुड़ जाएँ। Thanks for watching.